Hello friends, welcome back to Rani kitchen zone. Friends, कैसे हैं आप लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे। सो विदाउट एनी डिले चलिए देखते हैं आज की टिप नंबर वन। तो यहाँ पे देखिए हमने दूध का बर्तन ले लिया है। जब दूध को हम दूसरे बर्तन में खाली कर देते हैं तो इस तरीके से मलाई बहुत सारी लगी रहती है, जिसको वेस्ट करने का बिल्कुल मन नहीं होता है। तो आप इसके अंदर आटा गून लें। जी हाँ, आप इसके अंदर आटा जैसे ही डाल करके गूनेंगे ना, आप देखेंगे कि जो नॉर्मल आटा गूनते हैं उससे और जो ये मलाई वाला आटा होता है वो एक दूसरे को अगर कंपेयर करेंगे ना तो बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट और एकदम से वाइट गुन करके रेडी होता है। तो देखिए कहीं पे ये हमने वायरल टिप देखी थी कि इस तरीके से अगर विस्कर से आप इसे आटा को गूंदते हैं तो बहुत ही अच्छी तरीके से गुन जाता है। बट मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस ये रहा कि ये बिल्कुल भी अच्छा नहीं है, बिल्कुल वर्क नहीं करता है। और तो और इसके अंदर आटा इतना ज़्यादा अटक जाता है ना, जिसको निकालना बड़ा मुश्किल हो जाता है। देखिए तो मैं ये सजेस्ट करूँगी कि ये जो टिप है ना, आप इसका इस्तेमाल बिल्कुल मत करिएगा। इतना मेहनत करने से अच्छा है ना कि आप अपने हाथों से ही आटा को गून लीजिए। हाथ से जो आटा गुना जाता है ना, वो बहुत ज़्यादा सॉफ्ट होता है और बहुत ही अच्छी उसकी रोटियाँ भी बनती हैं। देखिए थोड़ा सा इसमें हमने पानी डाला, चूँकि इसमें मलाई भी है तो मलाई बहुत ही अच्छी तरीके से इस आटे को सॉफ्ट कर देती है और बहुत ही अच्छा सा एक टेस्ट भी आता है। अगर आप रोटी को ऐसे ही खाएंगे ना सूखा सूखा, तो एक अलग सी मिठास आती है। ये बिल्कुल आजमाई हुई टिप है। मैं हर चीज़ को ना बहुत ही बारीकी से ऑब्ज़र्व करती हूँ, नोटिस करती हूँ। तो मुझे लगा कि इस तरीके से अगर आप मलाई में आटा गूंदते हैं ना तो वो बहुत ही सॉफ्ट होता है। और अब देखिए यहाँ पे मलाई का बर्तन भी बिल्कुल साफ़ हो गया है, इसमें भी एक्स्ट्रा मेहनत करके हमें रगड़ करके वॉश नहीं करना पड़ेगा। छोटी सी टिप है, I hope आपको अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा। अब चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट टिप की तरफ। तो देखिए मेरे पास ये टी शर्ट है और कई बार ऐसा होता है कि हम बहुत महंगे कपड़े भी ख़रीद लेते हैं तो उसको पाँच से छः बार पहनने के साथ ही अगर उसको वॉश किया जाता है ना, तो वॉश करने के बाद उस पर लिंट आ जाते हैं, यानी कि उस पर रुएँ आ जाते हैं, उस पर बबल आ जाते हैं, जो कि बिल्कुल अच्छे नहीं लगते हैं। उसको ऐसा लगता है कि बस कोई ऐसा तरीका हो जिससे कि ये एकदम से साफ़ हो जाए। तो यहाँ पे बहुत ही आसान सा एक बहुत ही घरेलू और ज़ीरो कॉस्ट आपको एक उपाय बता रही हूँ, जिससे आपका जो कपड़े का लिंट है ना वो बिल्कुल साफ़ हो जाएगा। सबसे पहले तो आपको बॉटल ले लेनी है, आप कोई से भी बॉटल ले सकते हैं। इसके बाद आपको चौड़े वाला सेलो टेप ले लेना है। अच्छा, चौड़े वाला मैं क्यों कह रही हूँ, क्योंकि जो चौड़ा वाला टेप होता है ना वो अच्छी तरीके से इसके ऊपर चिपक जाएगा और इससे निकालने में ना बहुत ज़्यादा आसानी होगी आपको। अब देखिए करना कुछ भी नहीं है, बस जो कपड़ा है इसके ऊपर इसे फेरना है। जैसे ही आप इसको फेरेंगे आप देखेंगे कि जितना भी एक्स्ट्रा बबल होंगे ना वो एकदम से निकल करके इसके ऊपर चिपक जाएंगे और जो भी आपका कपड़ा लिंट से ख़राब हो रहा था वो एकदम से पहनने लायक हो जाएगा और उसका पूरा पैसा वसूल करके आप दोबारा पहन सकते हैं। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट टिप के तरफ। तो यहाँ पे देखिए अम्ब्रेला ले लिया है मैंने और चूँकि अभी मानसून है तो अम्ब्रेला अपने साथ कैरी ज़रूर करिएगा अपने पर्स में, अपने बैग में। और उसके साथ ही इस तरीके की जो जिपलॉक बैग होते हैं ना, आप इसका भी इस्तेमाल करिएगा। तो देखिए मैं तो हमेशा इसको अपने हस्बैंड के बैग में डाल करके रखती हूँ क्योंकि ये बहुत ज़्यादा काम के होते हैं। अपने छाते को इस तरीके से इसके अंदर डाल करके रखिए, जब सूखा रहे तो भी कोई दिक्कत नहीं है और अगर छाता गीला हो जाता है तो भी आप इसके अंदर डाल करके रखिए, आपका बैग बिल्कुल भी गीला नहीं होगा। अच्छा, यहाँ पे जो जिपलॉक बैग है ना ये थोड़ा सा छोटा है, आप कोशिश करिएगा कि बड़े जिपलॉक बैग का इस्तेमाल करिएगा। तो टिप कैसी लगी ज़रूर बताइएगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट टिप के तरफ। तो यहाँ पे देखिए मैंने डोरमेट ले लिया है। कई बार ऐसा होता है कि जो डोरमेट होता है ना वो फ्लोर के ऊपर बहुत ज़्यादा स्लिप करता है, तो स्लिप होने की वजह से ना बहुत बच्चे गिरते हैं और फिर बड़ों के भी गिरने का थोड़ा सा डर होता है। तो आप अगर आपका जो डोरमेट है बहुत ज़्यादा स्लिपरी आ गया है, स्लिप हो रहा है, तो इसके लिए एक छोटी सी टिप है कि आपके पास अगर क्लिंग फिल्म है ना तो आप उसको इस तरीके से कट कर लीजिएगा। आप डिपेंड करता है कि आप कितना बड़ा या फिर छोटा कट कर रहे हैं। अगर आपको छोटा कट करना है तो इसके दोनों साइड में लगा सकते हैं। अगर आप इसको बिल्कुल अच्छी तरीके से सिक्योर रखना चाहते हैं तो आप थोड़ा सा बड़ा यानी कि जितना आपका डोरमेट है ना उतना ही आप जो क्लिंग फिल्म है उसको कट करिएगा। इसके बाद से फ्लोर पे चिपकाइएगा, जिधर ग्लू होता है वो फ्लोर पे होना चाहिए, ऊपर जो स्लिपरी पार्ट होता है वो ऊपर होना चाहिए। इसके बाद अपना डोरमेट रखिए, देखिएगा बिल्कुल भी ये स्लिप नहीं करेगा। कि जो ग्लू वाला पार्ट होता है ना वो नीचे फ्लोर पे चिपक जाता है, जिससे एक छोटी सी ग्रिप बनती है और इसकी वजह से डोरमेट बिल्कुल भी स्लिप नहीं करता है। अगर आपको यकीन ना हो तो इस टिप को ज़रूर फॉलो करके और आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट टिप के तरफ। तो देखिए टीवी के लिए और रिमोट के लिए हमेशा लड़ाई होती है अगर जिनके घर पे बच्चे होते हैं तो। अब क्या होता है कि इस पे कितना भी कवर लगा लो बच्चे निकाल करके फेंक ही देते हैं। तो यहाँ पे आप ना इस तरीके की क्लिंग फिल्म को लगा सकते हैं इसके ऊपर, बहुत अच्छी तरीके से ये इसके ऊपर चिपक जाता है और अच्छी तरीके से इसको सेफ्टी भी देता है। अगर कहीं से भी रिमोट गिर भी जाता है तो टूटने का डर नहीं होता।
अब देखिए हमने इसको इसके अंदर रैप कर दिया है। मैंने तीन से चार बार इसको रैप किया है जिससे कि अच्छी तरीके से ये सिक्योर हो गया। अब आपको यहाँ पे एक छोटा सा और काम करना है। अगर आपके घर में ड्रायर है ना तो इस तरीके से आपको थोड़ा सा इसके ऊपर ड्रायर कर देना है, जिसकी वजह से जो पॉलीथीन है ना बिल्कुल चिपक जाएगी, जिससे आपका जो रिमोट है वो बिल्कुल अच्छी तरीके से सिक्योर हो जाएगा, अच्छी तरीके से ये वर्क भी करेगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट टिप के तरफ। तो यहाँ पे देखिए कुछ बर्तन ऐसे होते हैं कि जिसमें हम स्पून को डालते हैं ना तो वो बार बार स्लिप होकर के देखिए इस तरीके से नीचे गिरते रहते हैं। तो इसके लिए बहुत छोटी और बहुत ही कॉमन सी टिप है, I hope सबको पता होगा। जिसको नहीं पता है वो यहाँ देख करके ज़रूर इसको अडॉप्ट कर सकते हैं। इसमें रबड़ बैंड लगा देना है जो भी आपने स्पून लिया है। अब आप बर्तन के अंदर डालेंगे तो ये बिल्कुल भी नहीं गिरेगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट टिप के तरफ। तो देखिए बच्चों का सबसे सुपर हेल्दी सुपर क्विक बनने वाला ब्रेकफास्ट ये कह लीजिए या फिर बच्चों का लंच बॉक्स कह लीजिए, रेसिपी है ये अप्पे, जो हमारे बच्चों को तो बहुत पसंद है। आपके बच्चों को पसंद है कि नहीं है ज़रूर बताइएगा। इसको बनाने के लिए देखिए ढेर सारी वेजीज़ का इस्तेमाल करिए जिससे बच्चों के पेट में भी जाएगा, हरी सब्जियां, और बच्चे इंटरेस्ट के साथ खाते भी हैं। अब अगर आपके पास अप्पे बच गए हैं तो उसको यूटिलाइज़ करने का तरीका बताऊंगी मैं। बच्चे खा करके सच में खुश हो जाएंगे। सबसे पहले तवे पे थोड़ा सा बटर डालिएगा और इसके बाद ये अप्पे काट करके इसके ऊपर डाल देना है। इसके ऊपर में जो पिज़्ज़ा की सिजलिंग होती है ना, लाइक चिली फ्लेक्स, ऑरिगेनो और मेयोनीज़ वगैरह, मैं ये सारी चीज़ें इसके अंदर ऐड करूँगी। आप देखते जाइए। अगर आपको अच्छा लग रहा होगा तो रिक्वेस्ट है कि एक बार अपने बच्चों को बना करके खिलाइएगा, सच में इसके फ़ैन हो जाएंगे। अब हमने ऑरिगेनो के साथ ही इसके अंदर डाल देना है मेयोनीज़, और मेयोनीज़ ये वेज मेयोनीज़ है। अब देखिए अब इसके ऊपर केचप भी डाल देना है। अब इन सारी चीज़ों को ना अच्छी तरीके से मिक्स करते हुए इसके अंदर थोड़ा सा आपको, अगर आपको लगता है कि सॉल्ट डालना चाहिए तो आप डाल सकते हैं, अदरवाइज़ मायोनीज़ के अंदर भी सॉल्ट होता है, तो अगर आपके बच्चे कम खाते हैं तो आप सॉल्ट को ना स्किप भी कर सकते हैं। अब इन सारी चीज़ों को अच्छी तरीके से मिक्स करना है। जब ये बहुत ही अच्छी तरीके से मिक्स हो जाए एक दूसरे के साथ, तब इसके अंदर हमें डाल देना है वाइट तिल, जो कि बहुत ज़्यादा हेल्दी होता है, बच्चों को खिलाना चाहिए इसे। अब देखिए ये जो टेस्ट होगा ना वो थोड़ा-थोड़ा पिज़्ज़ा का भी टेस्ट आएगा और इसमें बर्गर का भी टेस्ट आएगा। बहुत ही अच्छी रेसिपी है, बच्चों को तो इतनी ज़्यादा पसंद आएगी ना कि सच में आप एक बार आकर के thank you ज़रूर बोलेंगे। तो फ्रेंड्स ये थी आज की वीडियो, अच्छी लगी तो लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब भी करिएगा। कौन सी टिप सबसे अच्छी लगी ये भी ज़रूर मेंशन करिएगा। यहाँ तक बने रहने के लिए, वीडियो को फुल वॉच करने के लिए लॉट्स ऑफ thanks. मिलती हूँ मैं कल के वीडियो में, तब तक के लिए आप अपना खूब सारा ख्याल रखिएगा। Bye bye and take care.